परफमात्माट्माट्रेश पलुप्स अब उसको जनम, मरण, जराव्यादी नहीं भ्याफत हो सकती है। सले युवा हवस्ता में उसका चिन में दे प्राप्त हो चुकी है। वो वेकुंट जगत हैं, वो चिन में धाम है। वो तीनों गुणों से परेह। आप आत्मा स्वरूप हैं, आपी सच्चिद आनंद हैं, सच्चिद आनंद हैं। सत मानी सच्चिद आनंद हैं। लेकिन आपने जो ये ओड़ने ओड़ रखें। काम क्रोध का पहन चोलना। मद मोघ मत सर लालच घेकृढ मन हमारा खुझाना और बुद्धी हमारा खुझाना है। वोर तो तोर्षा दॉर्थ बुद्धी माना यह कर दूं कमारा घ। पुमारा हमारा ओड़ल नमारते आज disruptive नंगहकर, आजखल थम नमोंग कापत। ठके लग्ट आदमें रखते थे ठक्राई जाती नहीं थी ठक्राई मिनलो अकड जा मरें झारे घ्रेस्ट खजानी छें और इसे दिरस्ट राड़ चम्री हमारा खजाना भब्र फर भल हमारा खजाना भड़ हमारे हजाना है प्रद्धान शत्रू अमारा कोई शत्रू नहीं है था कोई शत्रू जब माके गर्ब से आये थे कोई नहीं था कोई गोली दे तो फुरंत ले लेते थे अब ही आपको गोली दे तो दस्वर सोचोगे कोण है पता नहीं पैस जैर की गोली मुंत दे रहा है बारतमिे निर्दोश होता है आप भी दे यह ले पाईवड के अंदर कहा गया है जीजस कहते हैं कि जो बालक के समान मिर्दोष होंगे वो ही बगवान के राज को प्रात कर सकते हैं बगवान के दाम में जा सकते हैं बालक के समान मिर्दोष यह एंकार हमारा का जाना तो सतोगुन, तमोगुन, रजोगुन तमोगुनी व्यक्तियों को नरक में ठखेल दिया जाता है रजोगुणी आदमी आ सकती होने के कारण पैसे में, घर में पद में, इस्त्री में पुत्रों में आ सकती होने के कारण यदि उसने कर्म मनुष्य बनने के किये हैं तो मनुष्य ओनी में जन्नारी बने या नर्व उन्हें आके उस घर में एक बड़ फिर आता है कजने भी अदि मनुश्य बने गया है तो भी आता है कुत्ते बिल्ली बनके भी आता है पाल तो कुत्ता बनता है आके देखो आजकल कुत्तों को कहते इसरान होते हैं रोज अच्छी खुराके होती हैं दो-दो किलो मटन खिलाते हैं पिर कारों में घूमते हैं और रहिशों की लड़कियां पूसी किस्मी कुत्ते किस कर रहे हैं उनको तो उन्हों आत्में के कोई कनेक्शन पिछले जनम के हैं ये ये भी आपका अंतागरन शुद्धों तो आप बता भी सकते हैं में याद करता है कि मैंने हजारों मातां का जनम दूद पिया, फिर मैं अकेला हूँ, इस मा के गर्व में फिर अकेला उल्टा लटक रहा हूँ, लेकिन ये बारबार मेरा ये जनन हो रहा है, मरन हो रहा है, बुड़ा पा रहा है, मृत्यु आ रही है, उसका एक मात्र कारण, कि मैं उस हरी को भूल जाता हूँ, उस परमसत्य की चादर को नहीं होड़ना चाता, इसलिए वो प्रतिग्या करता है महा के गर्व में, कि बाहर निकलने के बाद, हम ने उस परमात्मा को नहीं भूलूँगा, लेकिन उसके कर्म, उसको धक्का मार कर, और माया देवी भगवान की, उसके सारे पिछले संसकारों को बुला द की की एसलिए सफलो कि इसने के गवान होता है, नहीं बांवन को भांवन होता है, और उसकी सब्रहोshop है कर्म को सब् कर्म को को समय cidade को है,शे को की बढ़ next लाज वान है जनता है, ऐसा मंतने है, यहां हम अधसे को श्लूद्र को श्द्रही बना हुआ है, पूए यही बणया बना हुआ है करम प्रधान दिश्वकरी राखा जो जैसे करई सो तस फल चाखा अपने कर्मों के कारणी यह सारे सारी स्थिति है सत्वगुण में ब्राम्न रजवगुण में ख्षत्री रजवगुण प्लस तमोगुण में बणिया लिजनिस में तो ब्राम्न के घर में लिए उच्छ ब्राम्न के घर में और उसके करम प्लोगुणी है तो वह व्यक्ति शुद्र कहलता है, और कोई चांडाल सत्वगुणी तो ब्रामन कहलाता है देनों अपने कर्मों से बालमीक भयों ब्रह्म समाना उलटा नाम जपा जग जाना बालमीक भयों ब्रह्म समाना आप कहीं भी जर्म लियाओ इसे कोई मतलब नहीं है आप अमें जर्म जर्म के पापों को नश्ट कर सकते हैं आपके अंदर बुर्दी हैं किसी बुर्द की शरण में जाकर वो आपको पापों को जलाने की वीदी बतला देगा आपके सारे पाप जल जाएंगे फिर उनका फल आपको नहीं मिलेगा वो वीदी बतला देगा वो फल भी कट जाएंगे चार जाती हैं और चार वर्ण चार वर्ण और चार आश्रम वर्ण मनी जाती हैं चार जाती हैं कुन सी हैं द्रामन चत्री वह्ष और शुद्र ये प्रत्ते एक परिवार में भी हो सकती हैं प्रत्ते ये चार जातियां मुसल्मान में भी हो सकती हैं, कृष्चन में भी हो सकती हैं, हिंदू में भी हो सकती हैं दामन कहते हैं जो उस परनात्ता की शरण में है ये भी कोई सच्चे इर्टाते हैं, उस अल्ला की शरण में है तो मुसल्मान दामन लेबल पर है ये भी वो सतोगुनी भोजन करता है, सतोगुनी आहर लेता है, सतोगुनी ब्यवार करता है, सतोगुनी बगवान का दान, कुन, धर्म करता है आज के परिवार में, किसी बाप के परिवार में चार बच्चे पहरा होते हैं एक बच्चा कहता है कि पिता, मैं तो इस अंसार में नहीं पसना चाहता, मैं तो हिमाले में जाता हूँ, कोफी लगा कर, मात्माओं बैठूँगा, किसी गुरु के आश्र में जारू भारूँगा, आपका वो बच्चा ब्रामन के लेवल पर है, वो सतोगों में इस्तिर हो ग पिताजी, हमको तो मिलेटरिम बढ़ती करवा दो आप, ठीक बेटा, भारम बर्दे, वो मिलेटरिम चला गया, तो आपका दूसरा बेटा, शत्री बन गया, तीसरा बेटा कहता है कि पिताजी, ये नौक्री होत्री उमने कुछ नहीं रखा है, और वो बड़ा भावाजी ब तुकान खुलवादो हैं आतपास, जड़ा बेचा करेंगे नमग मेची, जो भी धनिया, ये बणिया बानी जी बन गया, अभी इसको रजोगुनी और समोगुनी कारिय करने पड़ेंगे, कभी जूट बोलना पड़ेगा, कोई आसा बणिया नहीं जूट बोलके नहीं बरते लिए, और चौथा बेटा, बंबई ना आ गया, आया तो हीरो बनने था, लहीं हालत खराब हो गई, अब यो पॉलिस करना है जूटो की, या ओटलों पे कपलेट मांज रहा है, या और कोई काम करना है, शुत्र का काम है, तीनों की सेवा करना, शुत्र का मतलब है, ज बुद्धिमान होगा, तो कपलेट क्यों दोएगा, वो तो मैनेजर बनेगा, ताता मिलका, या मफसलाल मिलका, तीन, चार अवर्ण, यानि जातियां, और चार अश्रम, इसमें पूरी प्रत्वी का समाज इस्तिर होता है, भगवान कहते हैं, चतर वर्णम, मयास रिष्टम गुर्ण, कर्म, विवाप्ष है, ये अर्जुन, ये गुर्ण और कर्मों से चार वर्ण और चार अश्रम बनते हैं, ये मेरी रचना है, उसकी तो सभी रचना है, ये भी एक रचना है, एक ब्रह्मचारी होता है, दूसरा घ्रस्ति होता है, तीसरा बान प्रस्ति होता है, और खुछ जो है घर से आ सकती कम करके भगवान का बजन, मंदिर में बैचना, सस्यों में जाना, बांध रस्ती. और कभी तीपर वहराक आ गया, तो वो ही सन्यासियों में जाके और परमसत्त की खोज के लिए निकल पड़ेंगे प्यासे की तरह. खोजी बन कर. आहार के उपर ये तीनों को डिपेंड करते हैं, नमबर वन. पिछले संस्कारों से भी हम अपने माता पिताओं को प्राप्त करते हैं, हमारे पिछले कर्म तमोगुणी है और तमोगुणी फल मिलने वाला है, कम तमोगुणी माताओं के घर में आके जूलते हैं, कोई विकारीन के पेड़ेंगे, आधी पुरुष. राम, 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 उठा के किसी को मारने के लिए आतुर होते हैं उस समय शीव प्रगट होता है जो मृत्यू का देवता है प्रला कर देगा या क्रोधित होते हैं क्रोध भवान शीव का स्वरूप है उस समय आपका शीव प्रगट होता है जितनी आपकी शक्ति है उतना है शीव प्रगट होगा करना करना है जो को शागी करते हैं बच्चा पेदा करते हैं आपका प्रंम्ह प्रगत होता है जो रजोगुन है जो विसेभोगों में, संभोग में रत रहता है यहीं आप विशनुतत्त को अधिक प्रिगट करें तो आपके गिरने के चांचे जिन नहीं है प्रोट को प्रिगट करेंगे तो गिर जाएंगे, जेल में चले जाएंगे बक्ती नष्ट हो जाएंगे रजोगुन को प्रिगट करेंगे तो बच्चे फैल जाएंगे दस, बीस, पचाथ ऐसे लोग उनके साथ अजार पुत्र थे सगर के साथ, राजा सगर के साथ अजार पुत्रों की कहानी सनी होगी तो यह रजोगुन फैलता है फैला वपनी जाहिर को, अपनी बंगले को अपनी रिष्टेदारी को, अपनी जंसमधा को कि मेरे इतने मित्र हैं, इतने बहुत हैं यह सब रजोगुन फैलता है यह संचार में ख़चाता है कि कहा जा रहा है, राम राम कभ मैं आया कैसे तुमको बजन करने देंगे यह रजोगुण फैलता है रजोगुण दोरता है साल जिन्द की दोराता है सतोगुण इस्थिर करता है बैठाता है बजन करवाता है ध्यान करवाता है ध्यान से जीवन जीता है ध्यान से रोटी सेखता है सब्सक्राइब यह ध्यान है, यह साक्षी भाव आपके अंदर होगा, तो आप गलत काम नहीं करेंगे, आप साक्षी भाव से धारू पियंगे, पियो, बैढ जाओ, बोतल गिलास लेके, पियो, यह धारू है, यह अपरादों की जन्मी है, अभी देखो मेरे पेट में धारू नहीं, यह खाल मतल ला, गुर्दा कपूर हिला, किसी कले जाला, भे जाला, नैपाली लोगे, खोपडी को भी कूट के इमाम दस्ता में, और हल्वा बना के खाते हैं, पाउडर बना के, यहां के भी खाते हैं, मुझे मालूम नहीं, आप जिब ध्यान से बक्रे को काटोगे, यह मांस को खा कर्म नहीं, कोई कर्म नहीं, यह संसार के कर्म नहीं, निस्काम कर्म, परौफकारी कर्म, उसको कर्म कहा जारा है, उसको कर्म योगी कहते हैं, जो कर्म करके, कर्म का फल परनात्मा को औरपन करता है, यह विराज सरुप को औरपन करता है, भवान कहते हैं कि जो मेरी मूर्ति जो मेरे ब्रेख्रहों की अर्चा बिगवएगी पूजा करता है और विराध का तिरस्कार करता है वह केवल ढॉम करता है पाखंडी है वह तो बभूत में राक में आउती डालता है तो उसको मारो मत रोटी नहीं तो बोल दो बाई आ गया नहीं है है तो डाल दो इस टुकड़ा कोई भूका आ गया मैयाद एक रोटी हो तो अरे भगा ना इसको यह विराज का तिरस्कार है सबके के परमात्मा है आप घर में मत बुलाओ घर में मत बिठाओ दर्वाजे पी दे दे उसको एक रोटी ताजा नहीं दो तो थंडी दे तो दे दो इसलिए तो एकनाथ परमात्मा समझ के और शिव समझ के और गदे को गंगा जल पिला रहे हैं चोईस तक्ष पांच अमारी ज्यानेंद्रियां पांच अमारी कर्मेंद्रियां दस पांच ज्यानेंद्रियों की तनमात्राइं रस, रूप, गंध, और इस्पर्ष, और शब् प्रत्वी जल अगनी वायो और आकाश बीस हो गए मन बुद्धी और एंकार तेवीस हो गए और चौथी मूल प्रकरती जासे सारे मेटर भावा आता है यह 24 तत्वों से शरीर बनाए हमारा लेकिन हम यह 24 तत्वों में से एक भी तत्व नहीं है यह तनमात्रा है क्या है रख यह पंच महाबूत शिति जल पावक गगन समीरा पंच तत्व यह अदम शरीर बना है यह पंच तत्व तमगुन से प्रकट होते हैं हमारी गुद्धी रजोगुन से प्रगट होती है, मन सतोगुन से प्रगट होता है, इंद्रिया भी रजोगुन से प्रगट होती है, जबान जो रसना जो है, इसकी तनमात्रा है रस, जल की तनमात्रा है रस, जल से तालुक रखती है रसना, स्वाद, मिट्टी जो प्रत्री है ये गंध इसके तनमात्रा है गंध जो हमारी ग्राण शक्ती सुनी की शक्ती से तालुक रखती है ये गंध जो है तनमात्रा अमारी ग्यान इंद्री है ग्राण इंद्री है ग्राण इंद्री है नाथ आख हैं आखों की तनमात्रा है सूरी है सूरी नहीं होता हमारी आग कुछ नहीं देख सकती, यह सरफ कौडी है, मिट्टी है, सूरी है इसलिए हम देखते हैं, इसलिए इनकी तरमातरा यादिश्टात्री देखता सूरी है अगनी का तन्मात्रा है रूप अगनी का रूप हम देख सकते हैं वो आज जल रही है हवा को नहीं देख सकते हवा की तन्मात्रा है इस पर्ष हवा को देख नहीं सकते हैं लें इस पर्ष छूँ सकते हैं क्या ठंडी हवा चल रही है गरम हवा चल रही है बदबू आ रही है हवा में कारवन उड़ा है हवा में हवा का इसपर्ष कर सकते हैं इसपर्ष की इसपर्ष इंद्रिय की तर्मात्रा है हवा की तर्मात्रा इसपर्ष और आकाश की तर्मात्रा है शब्द आकाश है तो शब्द है इसमें ब्रह्मांट प्रकट होते हैं तो श जगा नहीं हो तो फटी नहीं सकता लिए आकाश है आकाश मनलत गैप खाली जगा आकाश में सारे ब्रह्मांड प्रत्वी सब अठके हुए है इसकी तर्मात्रा है शब तो यह ब्रह्मांड जब भार में कलते तो ओ ऐसे आवा जाती है बच्चा जब पैदा होता है जब उस सम तो यह एक यह लो खुण है इसको शब्दों का राजा कहा थैशा इसने आकाश के तनमात्रा है एक लिए दो हतेलियों के बीच में आकाश है जगह है तब यह ताली बस ती आवाज आती है अब जागे जगे में आवाज करो या जाती है। ने थ Our Monitorillah bitterness भें अब भुड़ी हैं न एंकार है, न ग्यानेंद्री है काविण है और ना ही तनमातरा हैं, अपनी इच्छाँ से इची प्राप्तिका थे अर गिरज्या थे तो कोई कुछांटे बिल्ली का शष्रीर प्राप्त हो, राभ हम ये श्रीर ये ये मेरा आत है, इतने मेरा और मेरे मेरा श्रीर कितना सुंदर है मेरा श्रीर बिलिष्ट है आप शरीर नहीं है मेरा मन अना है मेरे मं वी मद्धि पाइव रह इय। मैं मेड़ यहारी आउनल, या इयरैंd hattenkalit पहले यह थे पहले नहीं है तो आप शरीर नहीं है, ना बुद्धी ना मन, आप आत्मा हैं, सच्चिदा में आत्मा, यह भगवान यह पर बोलते हैं अर्जन को, कि आत्मा का कभी नाश नहीं होता, जैसे हमारे शरीर को बच्पन, जवानी, बुडापा और मृत्यू, चार अवस्ताइं चेंज होती हैं, ऐसे ही, जो भी संसार में प्रगट होता है, उसका अंत होता है, उसमें विकार पैदा होते हैं, चोटे से बड़ा होता है, बड़े से फिर बुड़ा होता है और मर जाता Cheva ब्रह्मा का शरीर अंत लिए वह सची दानन्द शुर नहीं सभाऀव भोला है उन्का शरीर नहीं चूड़ता ऐसे ही नारायन का शरीर या विश्णु का शरीर ये चिनमे शरीर वाले हैं वेकुंट के शरीर हैं इनके शरीर नहीं चूटते हैं इसलिए बगवान है और हमारे शरीर चूटते हैं इसलिए हम आत्मा हैं ये हम अध्याद करते हैं उचिनमे धाम को प्राप्त करने तो हमको भ अब भी अजर अमर शरीर साथ कर सकते हैं कोई चीज कठी नहीं है अध्याद करना पड़ेगा और जितना अध्याद करनेगे उतना लाव ही लाव है नुकसान नहीं इस जन्द में पूर्ण नहीं हो पाए तो आगला जन्म तो है तो आपकी पूली नेक कमाई आपके साथ जात इस तो आपके साथ जुक्त में और मेरा लिया जुल्कें पूल वारी तुनका मालिक है मैं तो एक मेनेजर हूं मैं तो ब्योस्तापक हूं जिसको कप्रना है किसको अन्न यास्तृ जिसको पूर्ण लाना है इसको पडाने बेजना है, मैं तो इनका ब्युस्ताफट हूँ, यह इंडर्स्ट्री मेरी नहीं है, मैं इसका मैनेजर हूँ, यह खजाना मैरा नहीं, तेरा है गोविल, मैं तो इसका मैने खजानची हूँ, तु जैसे फ्रेना देगा, वैसे खार्च करता रहूँ गा, तब आपका हिंकार चूर होता है तो आप भगवान की शर्मागयति स्विकार कर पाते हैं जो तब मैं और मेरा है आप खुदी भगवान है तो आ सकती है यह आ सकती कभी भगवान से मिलने नहीं देती यह मोह है यह मोह के कारण तो एक इता सुनानी पड़ रही अर्जुन को जैसे जीवात्मा की इस दे में बालकपन, जवानी, ब्रदवस्ता और मृत्यु वैसे ही अन्य शरीर की प्राप्ती है जैसे पच्पन आया, जवानी आई, बुड़ापा आया, मृत्यु आई, ऐसे ही एक और अवस्ता आती है दूसरा जनु में है अर्जुन, इस मिश्य में धीर पुरुष्ट, मौइप नहीं होते, धीर पुरुष्ट, जो धहरिये धारम करते हैं, वो मौइप नहीं होते, धहरिये बड़ी चीज का नाम है, आज से सौ साल पहले के आजली के अंदर बहुत धहरिये था, वो अपने खेत में जो हो जात वो शुक्रतारा हो दे हो गया, आनंद लेके थे, अब हर आदमी गाउं का, शेरों को भाग रहा है, शेरों का, विजेशों को भाग रहा है, धहरिये नहीं, अभी करोरपति हो जाओ, मार दू, मर्र कर दू, लूट लू, तीच दू, मेरा, मैं, या सक्ति है, अभी नाश नहीं तो तू, उसको जान, जिसे ये संपुन, जगत, द्रश्वर ग्यात है, इस अभी नाश नहीं करने में, कोई भी समर्प नहीं है, दिन आपका नाश नहीं होता, आप सदेव अजर्अर अमर है, अभी नाश नहीं है, आपका नाश नहीं, अविनाशित उसे जान जिसे संपूल जगत द्रश्वर्ग जो आँखों से दीख रहा है ये ब्यापते है ये आत्मा से ये जगत ब्यापते है ब्रह्माजी इस ब्रह्माण में नहीं हो तो ब्रह्माण नहीं हो और एक दिन नहीं होगा तो शरी फढ़ा रहा जाता है मिट्टी की तरह बास आने लगती है जब शेत्रग निकल जाता है तो शेत्र पड़ा रही जाता है जारी छेत्रग अंदर बेखा है जैसे एक ड्राइवर कार के अंदर बैखता है इस तो चलाने के लिए वो एतो हिल रहे हैं चल रहे हैं आपके उंची नीची हो रहे हैं नौ द्वारे पुरे जहीं हंसों लेलायते भही यह नौ द्वारा का पूर है पुरी है इसमें हंस आत्मा कभी आंखों में आ के आननलेता भावां है है हाहा है कीसा सुंधर है कभी कारों मैं ओ गला Defense स One गवी आत्मा जबान पादात, बड़ा सा देल पूरी, खाकरे, चाय, शराफ, सिग्रेट, तबाको, भीडी, पेस्ट लेता है, नौद्वारे के पुर में ये राजा आत्मा जगे जगे रो, आनंद लेता है संसार के, लेकिन फिर आनंद लेते हुए फिर और नीची योनी में जाता है, फिर विश्चा का भी आनंद लेता है, जो मजे लेते हैं संसार के, उनको मजे की सजा है, ये ये नम्यती हंतारा, यस्चे नमन्यते हता, उवो तो न विजानी तो, ना हंती नान्यते, इस आत्मा को जो मरा हुआ समझता है, और जो ये समझता है कि मैंने मार दिया, वो दोनों ही मूर्ख है, क्योंकि नहीं तो कोई किसी आत्मा को मार सकता है, ना कोई मर सकता है, कोई समझे कि मैंने इसको मार दिया, कोई समझे कि मैंने हीरा लाल को मार दिया, मार दिया हुए हीरा लाल को, कोई हीरा लाल उसके शरी अर्जुन जैसे कोई भ्यक्ति पुरानी कमीज को उतार कर छोड़ देता है फैंक देता है जाग देता है ऐसे ही यह आत्मा पुराने शरीर को पुराने खोकले को छोड़ करके दूसरे नए पिंजरे में छली जाती है अपनी कर्मों के हमसार नए शरीर नए कमीज धारं कर लेती है यह हमारे शरीर की उखमा भगवान सरी कुषन कमीज से दे रहे हैं कोई नहीं होता तेने शरीर क्रत आए कमीज है कौन करता है कि वात नहीं चलना है करना है इस शरीर घृता है तो हम सब क्यों रोते हैं महनों तर अज्ञान के कारण मुर्षता के कारण मोह के कारण आ सकती मेरा चला गया यही भ्रह्म अर्जुन को है यह इसके आखों में जला आया नहीं, युद्ध का संक भी पूररूप से कृ मिले पढ़ा, पांच जनग संक मैं ऑचे संग है यूद्ध का संक बढ़ा है। युद्ध जो तीर होतेगा थे वह था थे वविफड़ नहीं ligger तो कैसे हो युद्व का विकुल वजए है अर्जुन हम सब मोग रहते हैं आपका कोई नहीं मरा शरी छोड़ गया रहे आपके पास दस साल पचास साल सो साल उतनी संसकार थे चला गया अपने गंता पिजिशा क्यों खुशी होना चाहिए कभी कभी यहां सो आजाते हैं यह बास सत है एक बार मैं जैपुर में था तो मुझे किसी मेरे गाओं के आदमी ने बोला कि तुम्हारे पिताजी गुजर गए तो मुझे हाथी आई तो उस आदमी बुजरुग था मुझे पटका रहा तो लोग कैसा बे शुद्ध काम किये, खेतों पर भी अपनी माला जब करते रहते थे, कोई पैसे के चकर में नहीं पड़े, वो भी हमारे अंकल ही समालते थे, दामरते क्रिशन मंदिर में, क्रिशन के पीछे पड़े रहते थे, शंकर मंदिर में शंकर के इसनार गदाते थे, हम उनकी निस्त लेहिन मेनों तक क्या रोना? अच्छेद्यो एम एक्लाद्यो एम एच्छेद्यो एम एदायो एम एक्लाद्यो एशोषो एवचो नित्य शर्व गतेस्तानुर एचलो एम सनातनो ए अरजुन यह आत्म एच्छेद्य है इसको कोई भी अनू, एटम बं खेद्यो एच्छेद्यो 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 एच्छ दिखाई दे रहा है जिजन आत्मा नहीं होगी जैसे आखाँ सर्वत्र है ऐसे आत्मा सर्वत्र है और ये भिष्व आत्मा एक है दो नहीं लेकिन जैसे सूरिय एक ही है लेकिन हम सो गड़े रख दें और सो गड़ों में पानी बर दें तो फिर देखे है आप सो गड़ों में सूरिय दिखाई देंगे इसे ये आत्मा है चोटे-चोटे कंड़ी है असंक सरीरो अरवों अरवों आत्मा ये ये या एक पन मोनाती है ऐसे अरवो खरवो आत्मा धहें Since Ng के आत्मा मिलकर एक आत्मा बनाती है जब आप यह इस बूनज दो जो किसी आत्मा से विराजिबिस विश्वात्मा सेन आत्मा हे तो आपको उस प्रवु मुस्लमान यह लिए हिंडू है यह कृस्चन फेर यह प किसी पेडों अकारण नहीं खेश सकते, फिर आप पेड़ों में कहची नहीं लागा सकते, काज नहीं सकते, बिनाकारण, क्योंकि पेड़ों को भी उतना है दर होता है, जितना हम को होता है, जब हमारे कोई बाल कीशता है, ना कान काटे, वो भी आत्मा है, वो भी खुश है प्रसन में, और जक्री देता है ऑक्सिजन देता है जिसे हम जिंदा रहते हैं पर आपका तो एक शब्द गलत नहीं बोलता पर आप इस अपना ही बहुत आप पेच उसका डायरह बहुत चोटा है जैसे एक बिंडी याल आगा तो पहन से इतना सा जो कम से कम अपने परिवार को पालंग कोशन करता है उसका डायरह थोड़ा सा बढ़ा है लेकि जो अपने पूरे गाओं का परोपकार करना चाहता है उसका डायरह और बढ़ा है लेकि जो पूरे भारत का अपनी गोदी में उठाना चाहता है उसका डायरह और भी विस्तार से लेकिन जिसका डायरा, जिसका प्रेम पूरे विश्व के लिए है, उसका डायरा बड़ा भारी है, अपार है, वो एक संत का इर्दे हो सकता है, संत की द्रश्टी में ये हिंदू-मुस्लिव नहीं होती, ये खिताब है हिंदू की नहीं है, ये गीता शात्र हिंदू का नहीं ह इसके वो अनुसार चले हो बात अलगे घीता तो ये परम ज्ञान है जो सनातन आ रहा है तुमारे हिंदु अभी पैदा हुई है कुछ समय पहले से ये कोई सनातन है क्या ये तो सिंधु नदी के उस पारवाले को सिंदी कहते से इस परवबालबें के फिर०ियु क्याने लगे। ये कोई सनाथन नहीं हिंदू, नई मुसल्मान। कुछ समय पहली मुसल्मान पैदा होई है। दोगाहन धुअजारलों पहली punto कृष्च्छन पैदा हुए। सबते इत्यास है इसका इत्यास नहीं है यह जिद्धियान है यह संत्फन है जब से स्रश्टी चली आ तब से है तो शो कि और गजा斯 आत्म लोगता है आश्चरी के बाती देखता है कोई एक महापुरुसी जिसको इस आत्मा के दर्शन हो जाते हैं आत्म साक्षात कार हो जाता है आत्म साक्षात कार जिसको हो जाता है वो व्यक्ति फिर किसी को सता नहीं सकता क्योंकि वो जानता है कि मैं किसी की चोरी कर सकता, किसी की चोरी करे, अपनी पॉकिट का इधर की पॉकिट का माल इधर की पॉकिट में करने के बराबर है, अरे वो भी तुम ही हो, चोरी किसकी कर रहे हो तुम जैसे एक चोर अपनी डाइं पॉपिट का पैसा बाइं में रखे अले वो आत्मार तुम्हेरे तुम्में फरक्या है ये सारी बिश्वात्मा एक है दो नहीं जो दो समझता है वो तब क्यान को नहीं पहचाना उसको कैसे आत्म साक्षात कार होगा, आत्मा के दर्शन करना, तो कोई-कोई महापुरुस्त इसको आश्चरी की बाती देखता है, वैसे ही दूसरा कोई महापुरुसी, इसके तब तुरका, आश्चरी की बाती वरनन करता है, कि मैंने देखा है, कोई-कोई महापुरुस्त, क कि मैंने आत्मा को देखा है, ये आत्मा विशाल है, विश्तार है, सागर की तरह अनंत है, ये छोटी मोती नहीं है, इसकी शक्ती भी अपा रहे है, ये सूरिय की शक्ती अपा रहे है, ऐसी शक्ती है, और कोई-कोई तो सुनकर भी इसको नहीं जानता, और कोई-कोई सुनने क क्वाइब कार तक नहीं पहुचा यह से अभ्यावत्र होता है। इसलिए जो बगवान कहते हैं कि यह अमध श्रवत्र मुझे देखता है। वही मेरे रिजय में वास करता है, वही मेरा सच्चा भक्त है, यो कणकर में मेरे जर्शन करता है, प्रलात को चोटा बाला के पाच वर्सका, बांदो इसे, ठेरे ठेरा इसको फिर पूछ लेता हूँ, क्यों प्रलात, क्या तेरा, कुछन इसमें भी है? तेरा बगवान इस खंबे में है? अभी जलात तुझे इस से बांदेंगे, साखणों से, प्रलात कहता कि अवश, नेरा बगवान इसमें भी है, नेरा बगवान करकन में है, तो में, मो में, खड़क अंब में, पूर रहे और जर्दीश, तो सरवत्र है, बांदो इस राम जान पर गट हुआ और उस रूप को देखके जैसे इरना किशो भागने लगा तुरंट उसके टेस पकल लिए कि धर जाता है इधर आप और अपनी जांगों पर लिटा लिए आडा और अपने लंबे नाकून गणा दिये पेट में कि बहुत तप करके तुन्हे बर्दान वांगे जकी सिर्पीटं से ब्रभ्रमा से कि ना दिन में मरू ना रात में ना जल में मरू ना थल में ना आकाश में मरू ना पाताल में, ना देदा से ना देट से, ना नर से ना बानर से, बोल अभी दिना है या रात, ना घर में मरू ना बाहर, ऐसे ऐसे बर्दान, इरना कशब ने तप कर करके ब्रह्मा जी से मांग रखे थे, नर सिंग मगवान पूछते कि अब रात है या दिन, तो समय कैसा था, जो सूरी आदा बीतर गया और आदा बाहर है, यह कहता है कि ना तो दिन है ना रात है, बोलो घर में है या बाहर, नर सिंग मगवान ने उसको मैनों के दर्वाजी की देनी के ओपर पकड़ा था, बोलो न दोलो ना नर है ना जानवर, यह नर और सिंग का रूप डर्ण किया, चेर डाला, यह माम पश्शती सरवप, इसलिए आप तो कब अपने बच्चों में भवान के दर्शन होने लगे, कब अपनी पत्नी में, कब माता पिताओं में, कब अपने पड़ोसी तो सबसे भाद में ऑघि इसको बूल जाओ जानवर में बख्षियों में कभूतरों में मोरों में ब्रक्षों में सब से लाश्च में पड़ोसी में होंगे हिए पड़ोसी तो दुश्मन होते हैं कैसे दर्शन करोगी इस ब्रह्माइन तो के अंदर हमारे छोटे ब्रह्मंट के अंदर प्रत्थी की दरशा ऐसे यह जैसे एक ट्रउ के सर्सों से सर्सों के तर्क में से एक दाना अलग कर दिया यह यूंद के प्रत्स़ीं के दाने के अंदरो टो समय को अच्छिक अमे厨 हरकि इक भुटी हमकि है अपरेक है क मैं पू बड़े बड़े संत, सारे बिश्व को कल्यान के लिए देशों में जाते हैं, प्रचार करते हैं, सभी एक है आत्मा है, बिश्व आत्मा एक है इसलिए वेदों के जानने वाले वेदे की कहते हैं कि सर्वेदों सुखी नाम ये विश्व में सब सुखी हो जाए जोना वो भी बोलेंगे कि मुसल्मान सुखी नहीं हो तो मर जाए और हमारे हिंदु सुखी हो जाए ऐसे नहीं बोलते हो सर्वे बहंतु सुखीनाम, सर्वे संतु निरामया, और सब निरोगी हों यह विश्व में, सर्वे बद्रानी पशंतु, और सब्वों में अपने मित्रों की तरह देखूं, सुर्दों की तरह देखूं, दुश्मन की तरह नहीं, यह रोज बेदों के, शास्त्रों के ज्याता बिज्वान महात्मा इस मंत्र को बोलते हैं श्री राम जैराम जै जै राम श्री राम जै ये राम जाती रही भालना जैती द्रमूरती देखी तिन च्वैती श्री राम जे राम जे राम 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 पोसल्याने जाए राम वकित पावन सीता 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 राम आरे कृष्णा आरे कृष्णा आरे कृष्णा आरे राम पोसल्याने जाए राम वकित पावन वकित पावन सीता राम वेज संसार की ब्यौस्था का वरणन करते हैं संसार में रहने के लिए कैसा ज्ञान चाहिए कैसे कर्म करने चाहिए और कैसे प्रेम करना चाहिए ये रिक्साम और येजुर वेज प्रेम करते हैं कि अदया ओर में टीस बात चाहिए जिनका बबाद चाहिए तीनों वेज विश्या वेज निस्तर की अनी पुछ के लिए staying तीनों गुनों का वर्णन करते हैं, कभी ये तमोगुन का वर्णन करते हैं, कभी ये सतोगुन का वर्णन करते हैं, भाई ये बच्चे बात क्यों करते हैं, इनि मात आयरोगें, तीनों गुनों का वर्णन करते हैं, सिर्फ पास दस मिनत, पास मिनत, समय हो गया है इसलिए मैं देखता हूं सिभस से यक करने वाले हैं, हवन करने वाले और पंडीतों में तो फ्राय जो देष्दाओं को बली देते हैं आर्ये समाज में भी क्या करती है बच्छी क्यों क्यों मुह में चाङटा मार रही क्या अपराद किया है इसलीगा तो धर प्राइब है त्युक्त टॉब में है समाज में भी एक करते और यह समझी कैसे होते हैं देखिए ज़्यक्त परमात्मा के लिए करते ही है Г परमात्मा आपको यह मैं हुठ देता हूं कि आऊ ती यानि यह गास जोड़ी गास दिते हैं चाहुती स्वाहा आहा क्या के इसे इसे हैं क्या डेशीगी है यह मतलब स्वाहा का मतलब आहा अच्छु को बीडिदें इसवे प्रमात्मा बां कि देते हैं उनके मंत्रों के अभी प्राएग पैसे सुनिये आत्मा की खुड़ाग नहीं तुम तो भगवान के साथ में बिजनिस कर रहे हो तुमें एक थोड़ी से चावर स्वा आठी है और वो तुझे गोड़ा दो, गाड़ी दो, ये दो, वो दो इनको मात्मा लोग कियों कि नहीं मानते कि मात्मा होगा और प्रमात्मा को प्रेम से किलाएगा प्रणाम करेगा प्रमिश्वर को वो देवी देवताओं को प्रमिश्वर को अम नम्हो भगवते वासु देवायो ओम नमो भगवते वासु देवायो देवीन सरस्वती व्यासा ततो जया मुदी रहेत। नश्य प्राएशु अबद्रेशु निध्यम भागवत सेवया। भागवते उत्तम इश्लोके। बाक्तिर भावती नेश्टकी। Aum! शांती, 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 शांती ग्यान योग, कर्म योग और भक्ती योग तीन ही प्रकार के मार्ग हैं जिन से एक आत्मा, परमात्मा और परमेश्वर तक पहुंच सकती है एक तीन प्रकार से जानने की बाते हैं आत्मा, परमात्मा और परमेश्वर आत्मा जैसे आप अपने कमरे के अंदर बंद हैं और कमरे में सूर्य उद्धे होने पर दूप आई हुई है तो दूप देखकर आप समझ सकते हैं कि सूर्य उद्धे हो गया ये दूप आप सब की आत्मा के समान है लेकिन जैसे ही आप सूरिये को देखने के लिए खिड़की से बार जाटते हैं और सामने एक गोला कार सूरिये दिखाई देता है किर्णों वाला उसे आप परमात्मा के सरूप से समझ सकते हैं और सूरिये लोग में बैठे हुए राजा विविश्वानों जो साक्षा चत्र भुज रूप में है और अनेकों गोडे वाले रत्र में बिराज माने है वो सूरिये लोग के राजा विविश्वानों उसको आप परमेश्वर के रूप में देख सकते हैं इसी तरह आत्मा हम सब परमात्मा हम से उपर और परमेश्वर्थ सब परमात्माओं के उपर इसको विस्तार से मैं आपको समझा देता हूँ क्योंकि अभी यह ज्ञान वीशे चल रहा है आत्मा सो परमात्मा इसलिए कहा जाता है कि आत्मा में छुपे उड़े परमात्मा को यह जिए आत्मा ढून ले खोज निकाले तो उस परमात्मा की शक्ती उस परमात्मा का प्रकाश भी आत्मा पर पूरी तरह से बरसने लगता है तो वे परमात्मा का स्वरूप कहलाता है प्रकाश मान मात्मा कहलाता है पूरा विश्ण उसके चर्णों की तरफ जुकने को आता है वो परमात्मा का स्वरूप है दूसरे रूप में के वन e punk्ल 이egंति प्रकार के भी हुर्यवक्या होते हैं पहला महा विश्णु दूसरा गर्वादक्षाई भिश्णु किस्दा कारणदक्षाई भिश्णु माहबश्णु कोई कारणदक्षाई भिश्नु कहते हैं प्रकार के विश्नु मुख्यतया होते हैं, पहला महा विश्नु, दूसरा गर्भो दक्षाई विश्नु, तीसरा कारणो दक्षाई विश्नु, तीसरा खीरो दक्षाई विश्नु, कारणो दक्षाई पहले बोल दिया, खीरो दक्षाई, महा विश्नु कोई कारणो के बीच में कारण जल जिसको अंग्रेजी में कौजल वाक्न कहते हैं यह जल कोई पीनी वाला जल से था नहीं है यह आती सूक्षम जल है इस कारण जल से ही यह अनंत कोटी ब्रह्मायंद भार निकलते हैं यह मूल प्रकृति का बिगड़ा हुआ रूप है कारण जल इसी में स की और जल से अनंता पंद रहंस जलिकलते हैं निकलते हैं देता हुआ दा मुखत्या होते हैं है कफिल डेवभव्गान अपनी मा देउती को वर्रण करते हं कि वर्रण न सांक मानी ग्यान यह ग्यान का भी तैंद कावनों दक्षाय विष्णू या महाविष्णू एक कोई कहते हैं ये विष्णू एक ही है जो वैकूंट जगत के और भातिक जगत के बीच में कारण जल्में विराजमान हैं कि ए रोपय मेंचे 12 जगत ऑर चाराने वहद दुख संसर है जिस में असंख ब्रह्मांड आउसंख ब्रह्मांड हैMAN ईक बार है अम्हाधि направ अम्हारे ब्रह्माधि के ब्रह्माधि हमारे जैसे बहुत ब्रह्मांड है आसंख महानद की गंती 550 नहीं ची जा सकती जिनका अंत नहीं आज अमेरिका के वैग्यानिक बोलते हैं उनके पास एक 28 सन की दुरवी अमेरिका के बड़े उच्छे पाहर पर रखी हुई है और उसे वो यह आकास के तारों का इनका निरिक्षन करते हैं यह वैग्यानीक बोलते हैं कि हमने सूरिये से भी और सूरीय मंडल, स्वार्ग लोग तक इन तीनों लोकों को एक ब्रहांड आ जाता है, ब्रह लोक तक को जिसको सथ्त लोग विश्णों जनुभाया है, यह ब्रहू्द दुदDAY है एक एक ब्रहमांड में ब्रहमा विश्णु महे Además brings the Frau, Kate Joshua Mahesh, Kanda way! अन्ध ब्रह्मा आमा एंथ विश्णु एंध रिश्रिमा का था जो प्रमांसव की संगीता है कि उस कमेंसे मिल रहा हूं आपते सुना रहा ूं अपनिंषदव भी वारता है कि संगीता चारे इनमें जो अनंत विश्णु है यही शीरोदक्षाई विश्णु कहलाते हैं जो हम सब प्राणी मात्र के इर्दे में बैठते हैं चत्रभुज रूप में प्रत्ते एक ब्रह्मांद को आदे ब्रह्मांद को जल से प्रावित करके उसमें विराजवान होते हैं गर्दुदक्षाई विश्णु वो भी अनंत हैं लेकिन महा विश्णु एक ही हैं महा प्रले के समय जिस प्रले में यह अनंत ब्रह्मांद विलीन हो जाते हैं इनका सारा तक्तु ये 24 तक्तु उस कारण जल में मिल जाते हैं ये पीने वाला जल नहीं है ध्यान रखना या ती सूक्षम वस्तु का नाम कारण जल रखा है कोजल वाटर जिसके कारण से समस्त ब्रमाइट बार आते हैं जैसे एक बूंद का टपका जिसमें से हमारा शरीर ब बिद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध महाविश्णू सास को भाहर छोडते हैं तो दुबारा एक नई स्रिष्टी आती है जिने एक करोडों और्वों खर्मों ब्रमाद फिर निकलते हैं उनके रोन कूपों से ब्रह्मान्द निकलते हैं ऐसी हो शक्ति महा विश्णु है और उनकी सास के साथ हमा आत्माएं भी भार आती हैं और पुने पुने फिर शरीरों को धारन करती है ये महा महा प्रलै का वरनम है एक बार ब्रह्मान्दों के भी समें चोटी सी कथा कहता हूँ हमारे ब्रह्मान्द के चत्र मुखी ब्रह्मा चार मुख वाले ब्रह्मा ब्रह्माजी के चार मुखे उसका भी कारण है जब कल्प कल्प के प्रारम में जब गरवोदक्षाई विश्णों के नाभी में से कमल निकलता है और कमल के उपर ये ब्रह्माजी प्रतम जीव ये ब्रह्मांड का प्रतम पहला आत्मा प्रतम जीव बिराजमान होते हैं तो ये छोटा सा शिश्यों बालक है आप बोलिए ना संक्या स्वामी ही छोटा सा शिवाला के इसके बाद क्या हुआ अरे चुप कैसे हुए तो ये अकेला आपने आपको पाकर चारतर जली जल देखकर और चारतर बिशाओं में गर्दन गुमाता है जिदर उच्छा करता है उदर ही सर हो जाता है चार सर इसको प्रिगट होए तो चार सरों से चारतर देखने लगा कि जली ही जल है क्या करूं कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो कमल लाल में वो नीचे को उत्रे तो ये तीनो तीनो लोग स्वर्ग लोग म्रत लोग और नरक लोग पाता लोग चोड़ भूवन जिनको बोलते हैं साथ उपर के जल लोग में लोग गय लोग तप लोग ब्रह्म लोग सत्व इंद्र लोग इत्याडी नीचे के रसातल तलातल सुतल वितल इत्याडी ये चोड़ भूवन जिनको चोड़ लोग कहा है या तीन तीन लोग चौड़े बुवन तो एक कमल नाल जो है हमारे ब्रमान्ट की ये तीन लोग और चौड़े बुवन एक कमल नाल के अंदर ही सब है जिन उस समय कुछ रचना नहीं थी तो ब्रमाजी नीचे तक गए तो उनको कोई भी नहीं मिला फिर वापिस पूने फूल के उपर या गए यहां कर उनको एक आवाज सुनाए दी दो शब्द सुनाए दी तप करो तो यह अपने ध्यान में ध्यान वस्ता में तप करने लगी तो तप करने से इनको ओम की ध्वनी सुनाए दी जिसको योगी लोग ज्ञानमार के लोग रात के अर्दरात्री में बैठ कर सुनते हैं अपने कानों को बंद करके अनद की दुंचिस को कहते हैं यह अपने इर्दे से प्रगट होती है बैश्वानर अगनी से प्रगट होती है और ये अनद की दुन जिस योगी को सुनने में मिल जाती है इसके भी दस स्टेजन जो मेग गर्जना सुन लेता है इस अनद की दुन मेग नाद जिसको बोलते हैं ये बड़ी प्रेंकर होती है इस पत्वी के दो टुकडे कर दिये जाएं अचनक इतनी आवाज हो जिस आवाज को आप सैन नहीं कर सकते ऐसी आवाज जिस योगी को सुनने में आ जाती है वो अपने ध्यान लगा के कई दूरस दूर की आवाज को सुन सकता है ध्यान लगा के कलकता में बैखे हुए अपने कोई मिलने वाले की आवाज को सुन सकता है कि कौन से कौन क्या बात कर रहा है ब्रह्मा जी को ओमकार ओम शब्द सुनाई दिया वो हमारे सभी के एरदे में नाद है लिए हम उसको खोचते नहीं है हम भार के ट्रांजिस्टरों को पकड़ते हैं और किल्मी गाने सुनते हैं इनाद को सुनने से योगी को सिद्धियां आ जाती है जितना नाद सुनेगा उतनी अनेक सिद्धियां प्रकट होती है प्रकाश प्रकट होता है प्रकाश ही ग्याम है हमारे अंदर प्रकाश है थोड़ा बहुत ईसलिए हम बोल रहे हैं प्रकाश दिम पढ़ जायें तो हम भी ओई कोई फिलम का जाना लगा दे ना कोई चल चुक्र देख लेना कि प्रकाश दिम पढ़ लहाई निम हो गया लिम जिस योगी के अंदर जिटेश पूंज रहता है इतना ही जान और ज्ञान प्रभाइब प्रकाश दूसरे महापुर्शों को मिला है अनेकों को मिला है तरफी महापुर्शों से खाली नहीं है यह प्रकाश पूर्ण प्रकाश इसको मिल जाता है उसको परमात्मा का स्वरूख या आवतार कहा जाता है कि सादर आत्मा नहीं है यह परमात्मा तुल्ला आत्मा कभी अपनी इच्छा से शरी धारन करती हैं संसार का कल्यान करने के लिए जैसे आदी संक्राचारी है आठवर्श के अवस्ता में सन्यास ले गए कोई है आपके यह पूर प्रकाश ते लेकिन वच्छवन्ना आके ही जब यह थोड़े से बड़े होने लगे तो एक बहुत बड़े संत में जो हिमाले से इनके दर्शन करने आया हूँ दर्शन करा दो दर्शन कराए तो गोतम बुद्ध को गोधी मिले के रोने लगा हूँ बड़ा सिद्ध मात्मा राजा गोतम बुद्ध के पिता पूछते हैं उस समाम का नाम गोतम बुद्ध नहीं बर्दमान गोतम भुद्ध था गोतम ही था बुद्ध तो बाद में प्रत्षी पर एक ऐसी आत्मा प्रगट हुई है यह परमात्मा का स्वरूप है जितने भी आपके बड़े बड़े जिनको आप परमात्मा कहते हैं यह विशाल पुंज है प्रकाश के यह अनंत से जुड़े हुए हैं इसलिए इनको परमात्मा कहते हैं जो इस अनंत से जुड़ जाता है जैसे बूंद सागर से मिल जाती है तो सागर कहलाती है बूंद नहीं कहलाती है आप हम सब बूंद की तरह बैठे हैं इसलिए हम बूंद कहलाते हैं यह जिस परमेशर से मि जाएं तो आपके अंदर भी विशेश करपा उस परमात्मा की बरस्ती है और आपके अंदर आप आप शक्ती प्रक्ट होती है उस सब आप मुर्दे पहात लगाएं तो भी जिन्दा होएं अनेक कारिये हो परमात्मा तो विशेश कारिये करते हैं सब आप कर सकते हैं यह एसा प्रपकाशाब को में तो प्रपकाशाब को में तो को में तो को में तो को में तो झाल झाल